हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का stock for money YouTube channel पर। TATA Group की एक लीडिंग एग्रोकेमिकल कंपनी के ऊपर बात करेंगे और कंपनी है RALLIS India Ltd. कंपनी लगातार अपना Capacity बढ़ रहा है दोस्तों, न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रहा है और कैपेक्स भी कर रहा है। कंपनी के ऊपर डिटेल में बात करेंगे, कंपनी का बिजनेस को देखेंगे और कंपनी का जो फाइनेंशियल पैरामीटर को भी हम डिटेल में चेक करेंगे। ऐसे में इस कंपनी दोस्तों एक बेहतरीन कंपनी लगता है एग्रोकेमिकल इंडस्ट्री में, आप इस कंपनी के ऊपर नज़र बना के चल सकते हैं। तो पहले आइए जो एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री है ये कैसा बिहेव कर रहा है इसके ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं। अगर हम बात करेंगे भारत की एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, ये आपको क्या लग रहा है कि ये बढ़ रहा है या घट रहा है या इसका जो स्थिति कैसा है ये क्या है, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा बात करूंगा। यहाँ पर एक डेटा आपको दिखा रहा हूं, ये देखिए इंडिया's इंक्रीजिंग एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन। देखिए एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन लगातार यहाँ पर बढ़ता जा रहा है। ये 2021 का डेटा है। यहाँ पर देखिए प्रोडक्शन मिलियन टन्स में है और average of the last five years ये डेटा है, लास्ट फाइव इयर्स का टोटल एवरेज यहाँ पर दिखा गया है। देखिए राइस में क्या है एवरेज, अगर हम बात करेंगे लास्ट फाइव इयर्स का, ये 112 मिलियन टन्स यहाँ पर दर्ज होते हुए आपको दिखेगा। बट यहाँ पर देखिए 2021 में ये बढ़ के 120 मिलियन टन्स हो गया है। व्हीट के केस में भी देख पा रहे हैं 100 से 109 मिलियन टन्स हो गया है। पल्सेस में 22 से 24 टन्स हो गया है। ऑयल सीड्स में 33 से 37 हो गया है। शुगर कैन की अगर बात करेंगे एवरेज है 362 निकल के आया है। बट अगर 2021 की बात करेंगे यहाँ पर देख पा रहे हैं आप 398 मिलियन टन्स यहाँ पर शुगर कैन की जो प्रोडक्शन होते हुए आपको दिखा था। कॉटन के केस में भी वही है, 32 मिलियन टन से 37 मिलियन टन यहाँ पर जो है दोस्तों प्रोडक्शन होते हुए आपको दिखा था। यहाँ से अगर हम ओवरऑल बात करेंगे जो भारत का जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है दोस्तों यहाँ पर लगातार धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। अगर हम बात करेंगे कंपनी RALLIS India Ltd की, ये कंपनी बिजनेस क्या करता है इसको हम देखते हैं। देखिए अगर हम कंपनी की बिजनेस डिवीजन को देखिए देखेंगे तो देखिए कंपनी जो है क्रॉप केयर और सीड्स, यहाँ पर सीड्स का ये प्रोडक्शन करते हुए दिखता है। जनरली 83% ऑफ रेवेन्यू यहाँ पर क्रॉप केयर से आते हुए आपको दिखेगा और 17% रेवेन्यू सीड्स में आते हुए आपको दिखेगा। क्रॉप केयर की अगर हम बात करेंगे यहाँ पर देखिए कंपनी जो है फंगिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स ये तीनों आपको प्रोडक्शन करते हुए दिखेगा। इंटरनेशनल बिजनेस में देखिए ये एक्टिव इंग्रेडिएंट्स बनाता है, फॉर्मुलेशन एंड कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का भी ये काम करते हुए आपको दिखेगा। क्रॉप क्रॉप केयर में और एक सेगमेंट है न्यूट्रिशन, जैसे फर्टिलाइजर्स का भी ये कंपनी प्रोडक्शन करते हुए दिखेगा। Organic fertiliser, biostimulants, biofertilizers, water soluble fertilizers, secondary and micronutrients, ये तमाम फर्टिलाइजर्स भी कंपनी यहाँ पर प्रोडक्शन कर रहा है। सीड्स देखिए हर टाइप का सीड्स यहाँ पर मिलेगा, paddy, maize, pearl millet, cotton and mustard. Vegetables में देखिए चिल्ली, Okra, tomato, gourds, cucumber, cauliflower, cabbage and watermelon among others. ये देखिए ये तमाम जो है दोस्तों सीड्स अपना जो है फार्मर को ये बना के देता है। यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं ये हर टाइप का यहाँ पर सीड्स बना रहा है और पैदावार भी यहाँ पर धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है भारत में। नेक्स्ट अगर देखेंगे कंपनी लगातार काम कर रहा है, क्या कर रहा है आप देख पा रहे हैं, enhancing manufacturing capacity of active ingredients and formulation. Manufacturing capacity में आपको पहले ही बोला था ये बढ़ा रहा है। Building a new ingredients research and development centre, research and development centre बढ़ाएगा तो ये न्यू प्रोडक्ट आराम से दोस्तों लॉन्च करेगा। Launching new products in crop protection, crop nutrients and seeds. अब देखिए न्यू प्रोडक्ट भी लॉन्च कर रहा है। Enhancing brand visibility with new pack design and leveraging digital media for market promotion activities. Promote भी कर रहा है अपने प्रोडक्ट को, ब्रांड विजिबिलिटी भी कर रहा है। नया नया जो पैक, पैक्ड पैकेज में दोस्तों, पैकिंग में जो भी ये अपना बदलाव दिखा रहा है। Sales for automation, dealer management system and other relevant application to support business process. तमाम चीज़ें अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए कंपनी कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम क्रॉप केयर सेगमेंट जो टोटल सेगमेंट है इसकी अगर कुछ हाईलाइट्स को देखेंगे 2020-21 के में इसमें क्या अचीव किया है, देखिए achieved revenue of 2028 crore in F Y दो हज़ार बीस इक्कीस यहाँ से आया था, compare to 1881 crore in 19-20। ये लगातार वाई ऑन वाई बेसिस पे कंपनी देखिए अपने को बढ़त दिखाते हुए दिख रहा है। रिकॉर्ड 10% ग्रोथ यहाँ पर दिख रहा है वाई ऑन वाई बेसिस पे, and 3% growth in export including contract manufacturing. देखिए कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग मिला के 3% ग्रोथ भी कंपनी दिखाया है। Launched 4 new products in crop protection, यहाँ पर 4 न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है। And 6 new products in crop nutrition, nutrition में भी 6 न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया है। Enhanced reach through dealer network, dealer network भी बढ़ा है। Working on new brand architecture, ठीक है, with strong collection maintain optimum cash flow through the year. देखिए मैं कैश फ्लो को भी मेंटेन कर रहा है। Undertook digital acceleration, digitally भी ये कंपनी जो है अपने आप को डेवलप कर रहा है। Continued of stocking of raw materials to avoid product, stock कर रहा है अपना रॉ मटेरियल्स अगर इसके पास होगा तो दोस्तों ये जो है आराम से काम कर पाएगा। नेक्स्ट है सीड सेगमेंट। सीड सेगमेंट में क्या कर रहा है यहाँ पर इसका कुछ हाईलाइट देखते हैं। Achieved revenue of 401 crore in 2020-21 and 364 crore, यहाँ पर भी कंपनी बढ़त दिखा दिया है। रिपोर्टेड सस्टेन ग्रोथ, यहाँ पर देखिए address portfolio gaps in field crops with new launches, जो न्यू लॉन्च करके जो पोर्टफोलियो को अपना बढ़ा रहा है दोस्तों। Wide and market relevant vegetable portfolio through partnership, vegetable related जो सीड्स है ये भी लगातार कंपनी बढ़ाते हुए आपको दिखेगा। Focused on employee safety and health, ये ठीक है। Successfully launched 4 new products, 4 new products भी कंपनी सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया है। Leverage breeding technology for different products, breeding technology भी यहाँ पर अपनाते हुए आपको कंपनी दिखेगा।
कंपनी अगर हम दोनों ही सेगमेंट, इसकी बिजनेस सेगमेंट को देखेंगे तो ठीक ठाक यहाँ पर नजर आ रहा है दोस्तों। लगातार आप देख पा रहे हैं कंपनी पूरा लगा हुआ है अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। अगर हम बात करेंगे कंपनी की प्राइस, आप देख पा रहे हैं आज के दिन एक दशमलव दो पाँच परसेंट की बढ़त है और कंपनी दो सौ सत्तर रुपया में अभी ट्रेड करते हुए आपको दिखेगा। कंपनी 52 वीक है थ्री सिक्सटी टू रुपीज़ लगा चुका है दोस्तों। एक स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर है। कंपनी देखिए अपने 52 वीक हाई लो के रेंज में ही यहाँ पर ट्रेड करते हुए आपको दिखेगा। ऐसे में आप बिल्कुल इस कंपनी को के ऊपर दोस्तों स्टडी करके इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए विचार कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे कंपनी की और कुछ पॉइंट के ऊपर देखेंगे, कंपनी का जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है ये कैसा रहा है, इसके ऊपर अगर हम देखेंगे, ये देखिए कंपनी ज़्यादातर यहाँ पर देख पा रहे हैं आप कुछ भी दोस्तों यहाँ पर परफॉर्मेंस निकल के नहीं आया है। पिछले तीन साल का देखिए 51.13% है और यहाँ पर देखें total throughout the year company pressure में आपको चलते हुए दिखेगा। यही वो मौका है दोस्तों, यहाँ पर अगर कंपनी अच्छा प्रदर्शन तो करेगा ही करेगा और यहाँ से अगर हम एक्युमुलेट करके चलेंगे तो आने वाले समय में ये अच्छा रिटर्न भी यहाँ से ये कंपनी दिखा सकता है। बाकी दोस्तों कंपनी का आज के दिन उनतीस दशमलव एक चार परसेंट की यहाँ पर जो है ये डिलीवरी उठाया गया था और एक महीने की एवरेज डिलीवरी आप देख पा रहे हैं 41.86% यहाँ पर निकल के आ रहा है। बाकी अगर और कुछ पैरामीटर को देखेंगे, परफॉर्मेंस तो सही है क्योंकि देखिए एक क्वार्टर खराब हो गया तो ऐसे में कंपनी खराब नहीं होता है। अब देख पा रहे हैं year wise steady growth revenue में दिखा रहा है कंपनी, नेट प्रॉफिट में भी देखिए कंपनी का ग्रोथ फेज में चल रहा है, 183 करोड़, 228 करोड़ यहाँ पर आया है। और यहाँ पर अगर क्वार्टरली परफॉर्मेंस को देखेंगे कंपनी का, यहाँ पर देखिए सितंबर क्वार्टर में थोड़ा सा कंपनी प्रेशर में आपको ये दिखाता है और यही वो कारण है कंपनी में लगातार गिरावट होते होते आज देखिए 52 वीक के नीचे ही कंपनी ट्रेड कर रहा है। बाकी इसकी अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे पचास दशमलव जीरो नाइन परसेंट की होल्डिंग कौन रखते हैं प्रोमोटर, और कोई भी शेयर इनका प्लेस होते हुए आपको नहीं दिखेगा। एफ I I क्या कर रहे हैं, छः दशमलव पाँच छः परसेंट की होल्डिंग अब इनके पास है, थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करते हुए दिखेंगे। डी I I सोलह परसेंट की होल्डिंग इनके पास, देखिए दोस्तों सोलह दशमलव छः परसेंट की होल्डिंग ये लोग रखते हैं और बाकी जो है छब्बीस दशमलव सात पाँच परसेंट की होल्डिंग जो है रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर इनके पास होते हुए आपको दिखेगा। बात करेंगे कंपनी की जो बैलेंस शीट है यहाँ पर क्या है, कैसा यहाँ पर दिख रहा है, ये देखिए टोटल रिजर्व सरप्लस एक हज़ार पाँच सौ इकहत्तर करोड़ यहाँ पर पहुंच गया है और कंपनी का लॉन्ग टर्म में सात करोड़ का कर्जा है और शॉर्ट टर्म में आप देख पा रहे हैं सिर्फ तीस करोड़। जी हाँ दोस्तों थर्टी एट करोड़ का कर्जा कंपनी जो है अब कंपनी को चुकाना है और ये कर्जा लेके रखा है। बाकी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आप देख पा रहे हैं 53 करोड़ का है और कंपनी का टोटल एसेट भी यहाँ पर लगातार बढ़ते हुए आपको दिखेगा। दो हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ यहाँ पर टोटल एसेट पहुंच गया है। कंपनी अच्छा है दोस्तों। एग्रीकल्चरल सेगमेंट में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, अगर बेट लगाना है दोस्तों, ये कंपनी को आप आराम से स्टडी करके चल सकते हैं। बाकी दोस्तों कंप्लीट डिसीजन तो आपके खुद का ही है। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अच्छा लगा एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।